नमस्कार दोस्तों स्वागत है आप लोग का साजवार अप्सलिजुन में और आज की इस वीडियो में बात करने वाला है पेटीम, फूल के वाईसी और मेनी के वाईसी के बारे में तो दोस्तों जैसे कि आप सभी को पता होंगा पेटीम का सेर्वा डाउन होने की वाज़े से कुछ मैंनेंज चलने की वाज़े से पंद्रा शब्रा बींस दिन से पेटीम का मीनी के वाईसी और फूल के वाईसी दोनों नहीं हो रहा है लगोग 28-39 जोन को मैंने दो लोगों का full KYC complete किया था और उसे दिन मैंने आप लोगों को वीडियो बना के पताया था कि अब आप mini KYC और full KYC दोनों कर सकते हो और उसके दो दिन बाद ही पेटियम का server दुबारा से down हो गया और अभी तक server ही down है लेकिन पेटियम का server down होने के बाद भी कुछ-कुछ लोगों का mini KYC और full KYC दोनों हो रहा है तो मैंने कलकी डेट में मतलब 12 जुलाई को अपने फ्रेंड का full KYC complete किया है लेकिन अभी full KYC complete करना का जब प्रोसेजर वो सबसे अलग है अभी पेटियम के customer care पर पहले call करना पड़ता है उनको permission देना पड़ता है तभी आप full KYC complete कर सकते हो तो जब मैं अपने फ्रेंड का full KYC complete कर रहा था KYC करते टाइम मैंने वीडियो भी record कर ले था ताकि मैं आप लोगों को proof दिखा सको हूँ तो इसलिए मैं आप लोगों को live proof दिखाऊँगा और बताऊँगा कि पेटियम का full KYC complete करने का new process क्या है और आप कैसे full KYC complete कर सकते हो तो जब मैंने जब वीडियो रेकॉर्ड किया था वो वीडियो प्ले करके दिखा देता हूँ तो जब मैंने आपन किया golden cat application और यह new version है KYC saving account यहाँ पर डानना है customer का mobile number मैं customer का mobile number एंटर करता हूँ तो अगर आप एक BC agent हो तो आपको भी same यही प्रोसेजर फ्लो करना है प्रोसेड पर क्लिक किया तो सबसे important चीज़ यही पर है आपको यही पर धियान देना है अगर आप एक BC agent हो तो सायद आपको पता होगा जब आप किसी customer का full के वाई से complete करते हो तो सबसे पहले customer का mobile number डालते हो mobile number एंटर करने के बाद customer के mobile number पर एक OTP आता है OTP एंटर करते हो OTP एंटर करने के बाद जब submit करते हो customer का आधर number पुछा जाता है Biometrics से कुछ details फिल करके आप customer का full के वाई से complete कर लेते हो लेकिन यहाँ पर मैंने जो डाला है customer का mobile number डालते ही कुछ और आ गया display पे तो अगर आप किसी customer का full के वाई से complete करते हो और mobile number डालने के बाद अगर यह page open हो जाता है तो अब फिर आप समझ जाना कि उस customer का full के वाई से complete हो जाएगा लेकिन full के वाई से complete करने से पहले customer को डिस्पले पे numbers हो रहा है 0120-487-2331 इस number पे उसी number से call करना होगा और call करने कि customer के mobile number पे balance होना चाहिए क्योंकि यह 12 free number नहीं है चार्ज़बन number है तो जैसी आप customer का mobile number एंटर करके submit करोगे automatically यह SMS customer के mobile number पे पहुच जाएगा अगर customer के mobile number पे SMS नहीं आता है तो यहाँ पर recent SMS का option है आप इस पे click करके customer के mobile number पे दुबारा SMS send कर सकते हो और जब customer इस number पे call करेंगे तो सबसे पहले उनको language selection का option बोलेगा आपको one press करना है one press करने के बाद दुबारा one press करना है और उसके बाद दुबारा one press करना है टोटल तीन बार one press करना है जैसे ही उनका call discount हो जाएगा automatically उसके बाद आपको यहाँ पर check user input पे click करना है check user input पे click करते customer का biometric मांगेगा यह page open हो जाएगा customer का आधा नमर आटमेटिकली आ जाएगा और आप authenticate पर किलिक करके customer का biometri से full KYC complete कर सकते हो तो आप लोग दे सकते हो customer का wallet अपग्रेट हो चुका है, full KYC complete हो चुका है और अगर कुछ customer का KYC करते time यह error आता है, तो आप समझ जाना कि उस customer का KYC complete नहीं होगा उनको 7 दिन या 10 दिन बाद आने के लिए दुबारा बोलिए तो मैंने आप लोग को Paytm का full KYC complete करने का new process के अबारे में बता दिया है प्रूब भी दिखा दिया है, तो आप इसी process को use करके customer का full KYC complete कर सकते हो तो फिर आप मत जाएए, आपका KYC complete नहीं होगा तो चलिए आप बात करते हैं, तो अभी मैंने जिस friend का full KYC complete क्या है उस पे मुझे payout मिलेगा या नहीं मिलेगा, तो मैं आप सभी को बताना चाहूँगा दो बर OTP नहीं आता है, तो वो KYC आपका count नहीं होता है तो अभी जो मैंने अपने friend का full KYC complete कर लिया, उनके number पे कोई भी OTP नहीं आया तो मुझे पैसा किसलिए मिलेगा, मैंने तो कुछ महनत किया ही नहीं, मैंने उनका कोई भी detail center नहीं किया उनका income source, उनका father name, mother name, कुछ भी एंटर नहीं किया, तो फिर मुझे payout किसलिए मिलेगा customer ने अल्रेडी सब कुछ पहले सी एंटर करकर रखा था अपने paytm wallet पे और उन्होंने KYC भी complete कर ले था, 40%, मैंने सिर्फ उनका mobile number डालके biometric लिया है इसलिए इस काम के लिए मुझे कोई भी payout नहीं मिलेगा और आप लोगों को भी नहीं मिलेगा तो बस आज लिए इतना है था, मुझे उमीद है मेरा ये वीडियो आप लोगों को पसंद आया होगा वीडियो पसंद आये तो लाइक और शेयर करें और चैनले आपको सब्सक्राइब करना बिल्कूल न भूले, मिलते हैं अगले वीडियो में